तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट एक ऐसी रेसिपी जिसमें आपको सब्जियों का भी स्वाद मिलने वाला है, दालों का भी स्वाद मिलने वाला है, साथ ही साथ आपको गेहूं का भी स्वाद मिलने वाला है। जो बच्चे सब्जियां नहीं खाते, दालें नहीं खाते, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है, उनको बहुत पसंद आएगा और आप इसे dinner में सर्व कर सकते हैं और नाश्ते में भी खा सकते हैं। इस रेसिपी को हम कुकर में बनाएंगे। गैस में मैंने कुकर रखा हुआ है, इसमें डाला दो चम्मच के आसपास तेल, थोड़ी मैंने हींग डाली हुई है, आधा चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच कलौंजी, इसके साथ ही आधा चम्मच अजवाइन, कुछ कड़ी पत्ते डाल लिए हैं। इन सभी चीज़ों का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। ये सारी चीज़ें इसमें ज़रूर डालें। अब मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज का प्याज कट करके लिया हुआ है, बहुत बारीक नहीं काटा है प्याज को। और इसके साथ ही मैंने दो तीन हरी मिर्च बारीक कट करके ले ली है। इसे हमें हल्का सा भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे प्याज को, बस हल्का सा यहाँ पर हम इसे भून लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का टमाटर, जिसे बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके लिया हुआ है। एक चम्मच मैंने नमक ऐड कर लिया है ताकि टमाटर हमारा जल्दी पक जाएगा। इधर मैंने टमाटर को ढक्कन लगा के पकने के लिए छोड़ दिया था। इधर हमारा टमाटर भी पक चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी बेसिक मसाले, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा पानी ऐड करके मसालों को हमें पका लेना है। मसालों को तब तक पकाएं जब तक कि इनका कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। थोड़ा सा पानी और ऐड कर लिया है मैंने और लगातार चलाते हुए ढक के हम मसाले को पका लेंगे। इधर आप देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे तरीके से हमारा पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी की सब्जियां। यहाँ पर मैंने एक गाजर लिया हुआ है और इसके साथ ही कद्दू और लौकी और आलू। आप चाहें तो इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं अपनी पसंद की। और आधा कप मैंने यहाँ पर मटर लिए हुए हैं। पहले हमें सब्जियों को मसाले के संग पाँच से दस मिनट के लिए पकाना है ताकि जो मसालों का टेस्ट है ना वो सब्जियों में अच्छी तरीके से चला जाए। और अब मैं डालूंगी दरदरी कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर। इसके बाद इसे मिक्स करेंगे और ढक के पकाएंगे। इधर हमारी सब्जियां भी थोड़ा सा पक चुकी हैं। जब हमारी सब्जियां पक जाएंगी तो मैंने यहाँ पर ली है थोड़ी, मतलब एक दो चम्मच के आसपास मसूर की दाल और दो चम्मच मूंग की दाल। इन्हें मैंने भिगा लिया था और आधा कप मैंने यहाँ पर यूज़ किया है दलिया। मार्केट में आसानी से मिल जाता है, अगर आपके पास नहीं है तो अगर गेहूं है तो आप उनको भी पीस के घर पे दलिया बना सकते हैं। अब हमें दलिए के साथ और दालों के साथ सारी सब्जियों को मिक्स कर लेना है, मसाले को मिक्स कर लेना है।
बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है ये। अगर आपके पास कभी टाइम कम है या फिर कहीं जाना है, जल्दीबाजी है, तो आप झटपट से इसे बना के तैयार कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर दो गिलास के आसपास पानी ऐड करूँगी। ये गुनगुना पानी मैंने लिया हुआ है और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। इस रेसिपी में पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जितना आप पानी डालेंगे, जितना ये पकेगा, उतना ही पानी कम होता रहेगा। एक बार मिक्स कर लेंगे इसे। अब यहाँ पर मैं फिर से एक गिलास के आसपास गर्म पानी ऐड करूँगी और ढक के से दो सीटी आने तक हमें पका लेना है। दो सीटी में ये अच्छी तरीके से पक जाता है। दो सीटी आने के बाद मैंने इसको ढक्कन को खोल लिया है। एक बार मिक्स कर लेंगे इसको। ऐसे कुछ सब्जियों को हमें ऐसे मिक्स कर लेना है। कुछ सब्जियाँ इसमें खड़ी ही रहेंगी तो वो खाते वक्त बहुत टेस्टी लगती हैं। एक गिलास फिर से मैंने इसमें गर्म पानी ऐड कर लिया है और फिर से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैंने गैस को ऑन कर दिया है और ऐसे लगातार चलाते हुए इसे और पका लेंगे थोड़ा सा। अब इसको ढक के बस दो मिनट हमें और पकाना है। सीटी नहीं आने देंगे क्योंकि दो मिनट में सीटी नहीं आएगी। अब इधर मैंने गैस को ऑफ़ कर लिया है, ढक्कन निकाल लेंगे। एक बार फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। इधर आप देख सकते हैं ये सब्जियों से भरी हुई, हमारी दालों से भरी हुई खिचड़ी बन के बिल्कुल तैयार है। बहुत टेस्टी होती है, एक बार बना के आप ज़रूर ट्राई करें इसे। अब हम इसमें लगाएंगे घी का तड़का। यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी लिया है तड़का पैन में। इसमें मैं डालूंगी दो खड़ी हुई जो लाल मिर्च होती है वो डाली हुई है, इसको तोड़ के डाल लिया है। इसके साथ ही यहाँ पर मैं डालूंगी थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ताकि खिचड़ी का जो कलर है ना और अच्छा आए और उभर के आए। इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे जब तक कि मिर्च तो में थोड़ा कलर चेंज ना हो जाए। अब इसमें तड़का लगा लेंगे और इसे एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। कसूरी मेथी डालेंगे, धनिया पत्ती डाल लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये हमारी यहाँ पर दलिया की खिचड़ी बनके तैयार है, दालों की खिचड़ी बनके तैयार है। सब्जियों के साथ, भरपूर सब्जियों के संग ये हमारी खिचड़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। एक बार बना के आप ज़रूर इसे ट्राई करेंगे, आपको बहुत पसंद आने वाली है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये रही हमारी दलिया की खिचड़ी। ऊपर से घी डालेंगे और साथ ही हम डालेंगे हरी पुदीने की चटनी, दही, इसके साथ ही आम का अचार। तो ये हैं खिचड़ी के तीन यार, दही, मिर्च और अचार। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो अपने कमेंट मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।